जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका self study classes with Sumit Jain YouTube channel में। दोस्तों आज का वीडियो स्टार्ट हो चुका है। तो आज हम दोस्तों बहुत ही अच्छी फनी ट्रिक आपको बता रहे हैं और जितने हिंदी साहित्य में आपके जो दर्शन हैं उन दर्शनों के दर्शनों के बारे में पढ़ेंगे। जैसे आपका द्वैतवाद है, अद्वैतवाद है, ये सारे के सारे जो आपके दर्शन हैं उनके बारे में पढ़ने वाले हैं। तो पूरा वीडियो जरूर देखना दोस्तों, और वीडियो को सभी लोग लाइक करेंगे। और जो भी साथी अभी तक व्हाट्सएप ग्रुप से नहीं जुड़े हैं उनके लिए नंबर है nine zero nine eight six zero nine two nine one. इस नंबर पर आपको एसएमएस करना है और क्या करना है दोस्तों, आपको लिंक मिल जाएगी तुरंत, है ना। तो उस लिंक से आप ग्रुप में जुड़ जाएंगे। तो दोस्तों पूरा वीडियो जरूर देखें। आज हम पूरे दर्शन यहाँ पर आपको फनी ट्रिक से याद करवाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम आपको दर्शन ऐसे याद करवा रहे हैं, फिर आपको दोस्तों क्या करेंगे, पूरा टेस्ट लेंगे, ठीक है। पूरे प्रश्नों के माध्यम से आप टेस्ट में उत्तर बताना कि कितना आपको याद हुआ है। सबसे पहले बात करें दोस्तों अद्वैतवाद की, तो सभी लोगों को पता है कि अद्वैतवाद के जो प्रवर्तक हैं वो कौन है, शंकराचार्य हैं। अब इसको कैसे याद रखोगे आप दोस्तों, जैसे अद्वैतवाद तो अपन बोलते हैं ना अद्वितीय, और अद्वितीय कौन है इस दुनिया में, शंकर जी। कौन है, शंकर जी इस दुनिया में अद्वितीय हैं। तो अद्वैतवाद के प्रवर्तक कौन होंगे, कौन होंगे, शंकराचार्य, है ना। तो याद रख लेना शंकराचार्य। अब दोस्तों विशिष्टाद्वैतवाद के प्रवर्तक कौन है, तो आपको पता है रामानुजाचार्य। अब इसको कैसे याद रखोगे, तो आपको पता है कि आप बोलते हो ना कि हमारे विशिष्ट देव है, हमारे लिए विशिष्ट हैं कौन, राम। राम हमारे लिए विशिष्ट हैं, यानी कि विशिष्टाद्वैतवाद के जो प्रवर्तक होंगे वो कौन होंगे, रामानुजाचार्य। राम हमारे लिए क्या हैं, विशिष्ट, तो विशिष्टाद्वैत के रामानुजाचार्य। अब दोस्तों शुद्धाद्वैत के कौन हो जाएंगे, शुद्धाद्वैत के बताना है, तो शुद्धाद्वैत के कौन है, वल्लभाचार्य, ठीक है। अब इसको कैसे याद रखोगे दोस्तों, आपने देखा होगा दोस्तों कि जो वल्लभाचार्य थे कैसे थे, बहुत शुद्ध थे, शुद्ध थे तो शुद्धाद्वैत वल्लभाचार्य। अब सीधा सीधा इसमें कोई नहीं बोले वल्लभाचार्य बहुत शुद्ध थे तो शुद्धाद्वैत वल्लभाचार्य, ठीक है, ऐसे याद रख लेना। या फिर ऐसे याद रख लेना कि वल्लभाचार्य से क्या बनेगा, आप यहां पर ले ले बलदाऊ, बलदाऊ और श्री कृष्ण देखा होगा आपने, बलदाऊ शुद्ध थे, श्री कृष्ण नटखट थे, तो बलदाऊ शुद्ध थे तो शुद्धाद्वैत बल, बल से वल्लभाचार्य, इस प्रकार से भी आप कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट दोस्तों मीमांसा दर्शन के कौन है, तो मीमांसा, मी मतलब मेरी और मानसा मतलब मनसा है। मेरी मनसा है कि मुझे क्या मिल जाए, मनी मिल जाए। मेरी मनसा है कि मुझे बहुत सारी मनी मिल जाए। आप लोग बोलते ना, तो मनी मिल जाए तो जैमिनी, जय मिनी या फिर मनी, तो याद रख लेना कि मी मनसा, मेरी मनसा है कि मुझे बहुत सारी मनी मिल जाए, तो जैमिनी मिनी, है ना, याद रखना। द्वैतवाद के कौन है दोस्तों? मध्वाचार्य, मध्वाचार्य, याद रख लेना कौन है द्वैतवाद के? मध्वाचार्य। अब इसको देख लेना दोस्तों, द्वैत से क्या हो जाएगा? देत, है ना, देत, और यहां मध्वा से आप क्या लिखेंगे? मधु, है ना, मधुमक्खी हमें मधु देते हैं, मधुमक्खी हमें मधु देते हैं, ऐसे याद रख लेंगे। मधुमक्खी सो मधु, है ना, और मधु देते हैं तो मध्वाचार्य, और देते हैं तो द्वैतवाद, है ना, तो द्वैतवाद के कौन हो जाएंगे? मध्वाचार्य हो जाएंगे। देते हैं हमें मधु, कौन? मधुमक्खी, तो इस प्रकार से, है ना। और द्वैताद्वैतवाद के कौन है दोस्तों? तो द्वैताद्वैतवाद के हैं निम्बार्क। अब इसको कैसे याद रखोगे? तो निम्बार्क से आपको नहीं लग रहा नींबू, नींबू, है ना, और बोले हम तो नींबू देते देते थक गए हैं, देते देते, तो द्वैत द्वैत, हम तो नींबू देत देत थक गए हैं। कैसे? हम तो नींबू देत देत थक गए हैं, तो देत देत से द्वैत द्वैतवाद, है ना, द्वैता द्वैतवाद, और नींबू से निम्बार्काचार्य, है ना, ऐसे याद रखेंगे, ठीक है। यहां पर योग दर्शन दोस्तों, योग दर्शन के प्रवर्तक कौन है? तो पतंजलि। आपको पता है योग गुरु रामदेव ने पतंजलि का क्या सामान बेचना चालू किया ना, पतंजलि, इन्होंने कंपनी खोली पतंजलि, है ना, कौन ने? योग गुरु रामदेव ने। तो योग दर्शन के कौन हो जाएंगे? पतंजलि, ठीक है, ऐसे याद रखना। सांख्य दर्शन दोस्तों, सांख्य दर्शन के कौन है? कपिल मुनि। और आपने देखा होगा दोस्तों कि आपने एक वो कपिल शर्मा शो देखा होगा, कपिल शर्मा शो, कपिल क्या करता है? शंख बजाता है, शंख, कपिल शंख बजाता है, तो सांख्य दर्शन के कौन हो जाएंगे? कपिल से कपिल मुनि, है ना। तो याद रख लेना, शंख कौन बजाता है? कपिल, तो कपिल मुनि। इस प्रकार से सांख्य दर्शन के कपिल मुनि। अब न्याय दर्शन के कौन है दोस्तों? न्याय दर्शन, तो आपको पता है दोस्तों कि जो गौतम थे या गौतम ऋषि या गौतम बुद्ध की बात करें तो ये सभी न्याय की बात करते थे। काय की बात करते थे गौतम बुद्ध? न्याय की बात करते थे। तो न्याय दर्शन के कौन होंगे? गौतम, है ना, याद रख लेना, न्याय दर्शन के गौतम। अब वैशेषिक दर्शन के कौन है? तो आपको पता है दोस्तों वैशेषिक से क्या बनेगा? विशेष, और इस पृथ्वी का कण कण विशेष है, इस पृथ्वी का कण कण विशेष है, तो वैशेषिक दर्शन के जो प्रवर्तक होंगे वो कौन होंगे? कणाद। कण से कणाद। क्यों है कणाद? बोले इस पृथ्वी के कण कण विशेष है, इसलिए वैशेषिक दर्शन के कणाद, ठीक है। जैन दर्शन के दोस्तों, तो जैन दर्शन के कौन है? पार्श्वनाथ। कौन है? पार्श्वनाथ। अब ऐसे याद कर लेना कि आपके पास में है ना, आपके यहीं पास में जहाँ आप रहते हो वहाँ जैन रहते हैं। कौन रहते हैं? आपके पास में जैन रहते हैं, तो जैन रहते हैं तो जैन संप्रदाय, पास में रहते तो पार्श्वनाथ, ठीक है, इस प्रकार से याद रखेंगे। संघातवाद के कौन है दोस्तों? संघातवाद, संघातवाद, संघातवाद से क्या बनेगा? संघ। और संघ किसने बनाया? गौतम बुद्ध ने। गौतम बुद्ध ने गृह त्याग कर दिया, है ना, बोले ये दुनिया क्षणिक है, इसलिए संघातवाद को क्षणिकवाद भी कहा जाता है। और उन्होंने अपना संघ बनाया, अपनी शिष्य बनाए, है ना, तो संघातवाद के गौतम बुद्ध हैं। तो ये छोटी छोटी ट्रिक मैंने आपको बताई है। अब जब आप प्रश्न और हल करोगे तो और भी आपका क्लियर हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो स्टार्ट करते हैं आज की ये प्रश्नावली। आपको बताना है सांख्य दर्शन के प्रवर्तक कौन है। चार विकल्प हैं आपके सामने, शंख रखा है और कपिल शर्मा भी बैठे हैं, तो जल्दी से बताएँ कौन है। मैंने ट्रिक आपको बताई थी कि शंख कौन बजाता है, शंख बजाता है कपिल शर्मा, है ना। तो कौन हो जाएँगे? कपिल मुनि। कौन से दर्शन के? सांख्य दर्शन के, यानी कि आपका बी नंबर बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। अगला है दोस्तों, अद्वैतवाद के प्रवर्तक कौन है? इस दुनिया में अद्वितीय कौन है? अद्वितीय कौन है? शंकर जी। तो अद्वैतवाद के प्रवर्तक कौन होंगे? शंकराचार्य, यानी आपका उत्तर हो जाएगा क्या? डी नंबर, ठीक है। अगला है दोस्तों, मीमांसा दर्शन के प्रवर्तक कौन है? चार विकल्प हैं। मीमांसा, मी मतलब मेरी, मनसा मतलब मनसा है कि क्या मिल जाए, क्या मिल जाए? बहुत सारी मनी मिल जाए, बहुत सारी मनी मिल जाए, तो मनी से क्या हो जाएगा? जैमिनी। मीमांसा, मेरी मनसा है कि बहुत सारी क्या मिल जाए? मनी मिल जाए, तो जैमिनी, है ना, यानी कि जो आ नंबर है वो आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। अगला देखते हैं दोस्तों, वैशेषिक दर्शन के प्रवर्तक कौन है? चार विकल्प हैं दोस्तों। मैंने आपको बताया था कि इस पृथ्वी का, इस ब्रह्मांड का कण कण क्या है? विशेष है। कण कण विशेष है तो वैशेषिक दर्शन के कौन हो जाएँगे? कणाद, क्योंकि कण कण क्या है? विशेष है। वैशेषिक दर्शन का कण कण विशेष है तो कणाद, ठीक है। आ नंबर आपका बिल्कुल सही होगा। अगला बताना दोस्तों, द्वैता द्वैतवाद के प्रवर्तक कौन है? द्वैता द्वैतवाद के चार विकल्प है, चार सेकंड में उत्तर बताना है। और हमने क्या पढ़ा था कि देत देत थक गए हैं। क्या देत देत? नींबू देत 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 थक गए हैं। तो देत देत से द्वैता द्वैत, है ना, देत देत से द्वैता द्वैत, और नींबू से आपका हो जाएगा निम्बार्क, ठीक है। द्वैता द्वैत, देत देत, आप तो इसको करो देत देत, नींबू देत देत थक गए हैं, तो नींबू से निम्बार्क, ठीक है। यानी कि जो सा नंबर है वो आपका बिल्कुल सही हो रहा है, ठीक है। अब दोस्तों आपको बताना है कौन सी ट्रिक आपको सबसे अच्छी लगी है, क्योंकि आपको ट्रिक निकालने का प्रयास करते हैं और समझाने का प्रयास करते हैं जिससे आपको याद हो जाए, ठीक है। अगला बताना है दोस्तों, द्वैतवाद के प्रवर्तक माने जाते हैं तो कौन माने जाते हैं? द्वैतवाद।
तो आपने पढ़ा था अभी देत देत थक गए, क्या देत देत? नींबू देत देत थक गए, तो निम्बार्काचार्य। अब देत है हमें मक्खी, मधुमक्खी हमें मधु देत है, मधु देत है तो मधु से मध्वाचार्य, देत से द्वैतवाद, है ना। तो मधु से मध्वाचार्य और देत से द्वैतवाद, तो द्वैतवाद के प्रवर्तक कौन होंगे? मध्वाचार्य, यानी कि जो बा नंबर है वो आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, मधुमक्खी हमें मधु द्वैत है, तो मधु से मध्वाचार्य और द्वैत से द्वैतवाद। ठीक है, अगला है दोस्तों शुद्धाद्वैत के प्रवर्तक कौन माने जाते हैं? तो शुद्ध कौन है? शुद्ध कौन है? आप आचार्यों की जब परंपरा में देखते हैं तो शुद्ध हैं, बोले वल्लभाचार्य बहुत शुद्ध हैं, वल्लभाचार्य शुद्ध हैं। और श्री कृष्ण और बलदाऊ में बोले श्री कृष्ण नटखट थे, बलदाऊ क्या थे? शुद्ध थे, है ना। तो बलदाऊ से वल्लभाचार्य और वल्लभाचार्य शुद्ध हैं, तो शुद्धाद्वैत किसका हो जाएगा? वल्लभाचार्य का, यानी कि जो आपका आ नंबर है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है दोस्तों विशिष्टाद्वैत के प्रवर्तक कौन है? तो आपको पता है कि आप बोलते हो ना कि हमारे लिए राम विशिष्ट हैं, है ना, राम हमारे लिए विशिष्ट हैं, तो विशिष्टाद्वैत के राम से रामानुजाचार्य, विशिष्टाद्वैत के राम से रामानुजाचार्य, राम हमारे लिए विशिष्ट हैं, यानी कि जो आपका आ नंबर है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, राम हमारे लिए विशिष्ट हैं तो विशिष्टाद्वैत के रामानुजाचार्य। अगला बताना है दोस्तों योग दर्शन के प्रवर्तक कौन है? योग की बात आई है दोस्तों, योग, और योग कौन सिखाते हैं? रामदेव बाबा। और रामदेव बाबा ने किस नाम से कंपनी खोली है प्रोडक्ट की? तो वो खोली है पतंजलि नाम से। तो योग सिखाते हैं रामदेव बाबा, और रामदेव बाबा ने पतंजलि नाम से प्रोडक्ट की कंपनी खोली है, तो योग दर्शन के कौन होंगे? पतंजलि, है ना। तो आपका जो सा नंबर है वो बिल्कुल सही हो जाएगा, पतंजलि, है ना। अगला बताना है दोस्तों जैन दर्शन के प्रवर्तक माने जाते हैं तो कौन माने जाते हैं? जैन दर्शन जहां पर आप रहते हो वहीं पास में, पास में कौन रहता है? जैन रहते हैं, है ना। एक जैन रहते हैं आपके पास में, पास से क्या बनेगा? पार्श्वनाथ। पास में रहते हैं तो पार्श्वनाथ, है ना। तो जैन दर्शन के कौन हो जाएंगे? पार्श्वनाथ, यानी कि जो आपका बा नंबर है वो आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, अगला दोस्तों संघातवाद के प्रवर्तक कौन माने जाते हैं? संघातवाद, संघ किसने बनाया? किसने बनाया संघ? और इसे क्षणिकवाद कहा जाता है दोस्तों। गौतम बुद्ध को जब ज्ञान हुआ तो इन्होंने कहा कि ये दुनिया क्षणभंगुर है, क्षणिक है, है ना। और इन्होंने अपना संघ बनाया, अपनी शिष्य परंपरा बनाई, धार्मिक प्रचार किया, बौद्ध धर्म को बढ़ाया, है ना। तो संघ से संघातवाद और क्षणिक है ये दुनिया क्षणिक है, ये किसने कहा? तो गौतम बुद्ध जी ने, यानी कि जो अ नंबर है संघातवाद के प्रवर्तक कौन है? गौतम बुद्ध जी। ठीक है, अगला बताना दोस्तों, न्याय दर्शन के प्रवर्तक माने जाते हैं तो कौन माने जाते हैं? अब गौतम बुद्ध ने कहा कि ये दुनिया क्षणिक है, उन्होंने संघ बनाया, धर्म की बात की, तो ये न्याय करेंगे कि नहीं करेंगे? करेंगे। तो न्याय दर्शन के कौन होंगे? गौतम, है ना, गौतम याद कर लेना, गौतम तो याद रखेंगे। ठीक है, गौतम यानी कि आ नंबर। ठीक है, इस प्रकार से। अब दोस्तों अगला आपका चैलेंज प्रश्न है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने छायावाद का प्रवर्तक किसे माना है। ठीक है, अब दोस्तों आपने जो दर्शन थे, मैंने तीन वीडियो में आपको सबसे पहले हमने क्या पढ़ाए, आपके सिद्धांत पढ़ा दिए पूरे। ठीक है, सिद्धांत के बाद आपको संप्रदाय पढ़ाए, संप्रदाय के बाद दोस्तों दर्शन पढ़ाए। ठीक है, ये तीनों तीन वीडियो में आपके कंप्लीट हो गए। अब ये आज के वीडियो में आपको सबसे अच्छी ट्रिक कौन सी लगी, लगी है वो कमेंट के माध्यम से आप बताएंगे, और इस प्रश्न का जो चैलेंज प्रश्न आपको दिया जाता है उस चैलेंज प्रश्न का उत्तर भी आपको बताना है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने छायावाद का प्रवर्तक किसे माना है। चार विकल्प है आपके सामने। फर्स्ट है मुकुटधर पांडे, सेकंड सुमित्रा नंदन पंत, निराला या फिर जयशंकर प्रसाद। ठीक है, तो जल्दी से आपको बताना है, चार विकल्प लिखना है, और अगर आपसे बन रहा है तो ये चारों विकल्प हैं, किस किस को किसने छायावाद का प्रवर्तक माना है वो भी आप लिख सकते हो। ठीक है, तो कमेंट में लिखा करो, मैं पूरे कमेंट चेक करता हूं। जो लाइव देखते हैं तो लाइव देखा करो, जो नहीं देख पाते तो बाद में देख करके कमेंट में से अपनी हाजिरी जरूर लगाया करो कि सर मैंने वीडियो देखा है और ये, मे-, ये मेरा कमेंट है, है ना, ये चैलेंज प्रश्न का मैंने उत्तर बताया है। ठीक है, तो सभी लोग वीडियो को लाइक करेंगे, चैलेंज प्रश्न का कमेंट करेंगे, और जो भी साथी अभी टेलीग्राम ग्रुप से नहीं जुड़े हैं वो टेलीग्राम से जुड़ जाएं। टेलीग्राम से जुड़ने के लिए आपको सर्च करना है I A S study trick, ठीक है, और ज्वाइन हो जाना है। और दोस्तों आपको nine zero nine eight six zero nine two nine one ये व्हाट्सअप नंबर है, तो व्हाट्सअप ग्रुप से भी आप जुड़ सकते हैं। ठीक है, व्हाट्सअप ग्रुप से जुड़ने के लिए इस नंबर पर आपको मैसेज भेजना पड़ेगा, वहां पर आपको तुरंत ही लिंक मिल जाएगी। ठीक है, और व्हाट्सअप ग्रुप से आप ज्वाइन हो जाएंगे। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट के माध्यम से बताएं। ऐसी ही नई नई ट्रिक, फनी ट्रिक रोज आती हैं दोस्तों, इसके पहले बहुत सारे वीडियो मैंने अपलोड कर दिए हैं, वो जरूर देखना। ठीक है, तो आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। जय हिंद।